ओम शांति। आज 19 दिसंबर 2021 है। आज का स्वमान है, मैं पूर्वज आत्मा हूँ। मैं आत्मा पूर्वज हूँ। अपने पूर्वज स्वरूप को इमर्ज करे, मंदिर में स्थापित मूर्ति को इमर्ज करे, उनके नयन चैन रूहानियत को, उनकी दिव्यता को इमर्ज करे और सारा दिन ये अभ्यास करे कि मैं पूर्वज आत्मा हूँ, दाता हूँ, मास्टर भाग्य विधाता हूँ और सारे भक्तों को मैं वरदान दे रही हूँ। सुनते हैं आज का Slogan. एक दो के स्नेही बनने के लिए सरलता और सहनशीलता का गुण धारण करो। सहनशीलता का गुण एक विशेष गुण है, क्योंकि सहनशीलता अपने साथ साथ कई गुण, विशेषता और शक्तियों को ले आता है। अर्थात जिसके अंदर सहनशील है उनके अंदर और बहुत सारे गुण और विशेषता भी पाए जाते हैं। जो आत्मा सहनशील होता है वो आत्मा के अंदर गंभीरता बहुत होती है और जो गंभीर होता है वो हर चीज़ की गहराई में जाने की उसकी आदत होती है और जो आत्मा गहराई में जाता है वो कभी भी किसी चीज़ से घबराएगा नहीं, बल्कि गहराई में जाकर के हर चीज़ की सफलता तक, तह तक पहुंच जाता है। अर्थात वे सफलता स्वरूप होते हैं। और जो सहनशील वाले होते हैं वो सफलता स्वरूप होने के कारण उनके चेहरे से संतुष्टता की झलक हमेशा दिखाई देगी। और जो संतुष्ट आत्मा होती है वे स्वयं भी संतुष्ट होते हैं और दूसरों को भी अपने कर्मों से संतुष्ट करते हैं। जो स्वयं भी संतुष्ट हो, दूसरों को भी संतुष्ट करे, वे ऐसी आत्मा जो है वे सर्व के प्रिय, सर्व के स्नेही अवश्य होते हैं। इसलिए जो सहनशील आत्मा होती है वो सर्व के स्नेही होती है। दूसरा है सरलता। सरलता के साथ साथ सहनशीलता भी हो, अर्थात दोनों सहनशीलता और सरलता साथ साथ होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि सरलता जो है सिर्फ अकेला सरलता हो बगैर सहनशीलता के तो उसको भोलापन कहा जाता है।
भोलापन में व्यक्ति धोखा ज़रूर खाती है और जो धोखा खाते हैं वे सर्व के प्रिय तो नहीं बनते, बल्कि रहम के पात्र बन कर के रह जाते हैं। इसीलिए सरलता और सहनशीलता दोनों साथ हो तो शक्ति स्वरूप होगा, और जो शक्ति स्वरूप होगा वे अपने शक्तियों से सर्व को सहयोगी बनेंगे, सर्व को सहारा देंगे और इसी आधार से सर्व के स्नेही बन जाएंगे। तो आइए हम सहनशीलता के साथ साथ सरलता को अपने जीवन में लाएं और सर्व के स्नेही बन जाए। ओम शांति।